प्रक्रण 1. राजपुत युग. नवाशाशको अने राच्यो. प्रस्तावना राजपुत राजबियों इस्विशन साससो थी बारसो वच्चेना 500 वरषना समय गाळा दर्म्यान, मोटा भागना उत्तर अने दक्षिन भारत पर वर्चस्व जमावी, राजपुत युगनी स्तापना करी. तेमने भारतिय हिंदू संस्कुरुती ने प्रजबलित राखी. आ तमाम नाना मोटा छत्ता नौध पात्र एवा राजपुत राजजियों क्या अने केवा हता ते विस्तार्थी जुईए. हर्श्वर्दन पच्छीनों समय गाळो सात्मी सदी मां हर्श्वर्दनना अउसान बाद उत्तर भारत मां तेमना विशाल सामराज्यनू नाना नाना स्वतंत्र राजजियों मां विभाजन थेवु। एजरी ते पूलकेशी बिजाना अउसान पची दख्सीन भारत मां पन स्वतंत्र राजजियों बन्या. मद्य यूग ना आ समयकाड ने बारत्य इत्यास मा राजपूत यूग केवामा आवे छे आटलू जानू राजपूत शब्दनो अर्थ राजपूत्र थाई छे चौदमी सदीना फाटो राजपूतों ने छत्री स्कूर धरावता समूतरी के वर्णवे छे राजपूतों बाद्दू रता एटलाज टेकीला हता आपेल वचन प्राणने भोगे पन पारता दुश्मनने पीट बतावा करता त्यों मृत्यू विशेश पसंद करता त्यों गउ ब्राम्बन प्रतिपालक हता शन्ने आवेलानू तेओ कोई पन भोगे रक्षन करता लडाई माँ पन अधर्म आचरता नहीं भारतनी राजपूतानियों विरत्व माटे विख्या थती उत्र अने पतीने हस्ता मुखे यूध माँ विदायापती सतित्व, निडर्ता अने सत्य माटे ते प्राण निये परवा करती नहीं जरूर पडे तो हाथ मा तलवार लईने रण मेदाने निकडी परती आवी विरांग नाओना अनेक उदारनों जुवा मलेज विचारो, रजपुद दानियों शास्त्र अने शस्त्र नों अप्यास शामाटे करती अती? आजिनी मैला होए, कया कया शेत्रमा अप्यास करवो जुए? शामाटे भारतना मध्य युगी नित्यासमा रण दिरा राजपुद शाषकोनी विर्ता, साहस अने शौर्यना प्रसंगों नो धायलाचे आश्रे 500 वरश सुदी राजपुदोए भारतने विदेशी आक्रमनों थी बचाव्यो हतो आवा राजपुत राज्य वंशो विशेजानिए, साक्मी सदीना अन्तमा सामंत शाईशक्तियों नो उदैथता, भारत अनेक नाना मुटा टुगदावो मां वेचायो देशमा अनेक राजपुत्राज्य वन्ष्णों उदै था हो। आ समय ने मत्य युग कहे छे। आपणे ते समय ना उत्तर अने दक्षिन भारतना राज्योंनों अप्यास करीशू। उत्तर भारतना राज्यों। गुर्जर प्रतिहार साम्राज्यना पतन बाद, कनोजनु घटवाल राज्य, बुंदेल खंड, जेजाग पुक्तिना चंदेलो, मालवानु परमार राज्य, अनहिल वाडनु चवलुक्य, सुलंकी राज्य, डाहलनु चेदी राज्य, शाकम भरेनु चवहान राज्य, स्थाननु गोहिल राज्य स्तापित थया, गढ़वाल राज्यनों स्तापक चंद्रदेव हतो, तेमने कनोज सिवाय काशी ने पन बीजी राज्यधानी बनावी हती, आ वन्षमा मदन चंद्र, गोविंद चंद्र जिवा शाशको थया हता, जेमा गोविंद चंद्र आ सौथी प्रतापी अने पराक्रमी राजा आतो, तेने गजनीना आक्रमन्ने अठकावियो हतु, तेमज अनेक बउद विहारोनों जिनोद्धार करावियो हतो, उत्तर भारतना अन्य शाशको मा बुंदेल खंडना चंदेलोनों समावेश थाई छे, बुंदेल खंड प्रदे आराचियमा यशोवर्मा, किर्तिवर्मा, परमहिर्देव, परमाल, चेवा महान साशको थाई गया हता, भारतना इत्यासमा चंदेल वन्षनु घणूमा अत्व छे, खजूराओ, कालिंजर, अने महोबा चंदेलोना मुख्य नगरो हता, खजूराओ तेना भव्य मंदीरों लईने तीर्स्तान तरीके प्रख्यात थयू हतू। चंदेलोये बुंदेल खणना महान धार्मिक मकानों, अने जडाशयो बंधावीने सुशोपित बनावियू हतू। मालवानों प्रदेश प्राचिन कार्थी अवंती अथवा उज्जैनना राच्य तरीके जानी तो छे। इस्वीशन 820 मां कुरुष्ण राजे परमार्वन्ष्णी स्तापना करी हती। परमार्वन्ष्मां सियक, मूंज, भोज जिवा महान साशको थया हता। भोज परमार्वन्ष्णों सौथी श्रिष्ठ राजा हतो। तैनी ख्याती भारतना एक आदर्ष लोकप्रिय राजा तरीके नी हती। राजा भोजे धारा नगरी मां एक महां शाडानी स्तापना करी हती। फर्ती टेकरोनी वच्मा सुन्दर नगर पोजपूर वर्तमान भोपाल नामनू नगर वसाविवतू। चउहान के चाहमान वन्ष्णा अनेक राजपुत सर्दारों गुच्रात अने राजस्तानना विवित भागोमा राच्य करता हता। एमानी एक शाखा आठमी सदीना सामबर सरोवर नजीक शाकमबरी अजमेनी उत्तर आविल सामबर नामन स्तले राच्य करती हती। साकमबरीना चाहमान चउहान वन्ष्णो स्तापक वासुदेव हतो। बार्मी सदीना आरंभ मा अजय राज साकमबरीनी गादी उपर बैठो हतो। तेने अजय मेरू नामना नगरनी स्तापना करी हती। जे पाचर थी अजमेर नामे उलखायो हतु। गुजरात ना सोलंकी राजा सिध राज जैसीनी राजकूरीना लग्न चउहान वंश्णा अनोराज साते थाएला। तेमनो पुत्र सुमेश्वर चउहान गादी आवेओ। तेना पची तेनो पुत्र प्रुथ्वी राज त्रीजो गादी आवेओ हतो। आ प्रुथ्वी राज त्रिजो भारतना इत्यास मा अध्वितियस्ता अंधर आवे छे। इस्वी सनक 1101 मा थानेश्वर अने करनाल वच्चे आवेला तराईना मैदान मा सिहाबू दिन घोरी ने प्रुथ्वी राज चववाने सजड हार आपियती। ते पछी इस्वी सनक 1102 मा पुरुथ्वी राज चववाननी हार थाई अने दिल्लीना तक्ता पर मुस्लिम सत्तानो उदै थायो। आथी तराईनी लडाई भारत्य इत्यास मा सीमा चिन्न रूप कणाये छे। राज पूत्यूग मा कुछ रातना शाषकोनू विशेश स्थान छे। आठमी सदी मा गुर्जर प्रतिहारोनू राज्य हतु। आठमी सदीना मत्यमा आश्रे इस्विशन 756 मा सरस्वती नदीना किनारे वन्राज चावडाये अन्हील वाड पाटननी स्थापना करी हती। पोताना बाल मित्र अन्हील भर्वाडना नाम उपर्थी वन्राज चावडाये नवीन नगन्नु नाम अन्हील वाड पाटन राखेल एवी सामान्य मान्यता छे। आज समय गुजरातना सौराष्ट अने कच्मा चावडावंशना शाषकोहता। विचारो साची मित्रताना प्रसंगोनी वर्ग खंड मां चर्चा करो। नवीन गाम के शेहरोनी स्तापनाने लगता प्रसंगो शोधीने वर्ग मां चर्चा करो। जेमा वटवान, दीव, ओखामंडर, पाटगर, लकपत, पद्रावती, कच, वगेरेनों समावेश थाई छे। आ बद्ता साशकों मा सोलंकियोना शाशनकाड ने गुजरातना राजपुत शाशननों सुवन युग गणवामा आवेशे। आवश्मा मूर्राज, भीमदेव प्रथम, सिद्राज जैसी, कुमारपाळ, भीमदेव बीजो वगेरे शक्तिशारी शाशकों थाई गया। सोलंकियोना शाशनमा गुजरात आर्थीक अनिस्तांस्कुरूतिक त्रष्टिय सम्रुद्ध हतु। जुनागडना शाशक, राखेंगार नी दिक्री, उदै मतीना लग्न, भीमदेव प्रथम, सोलंकि साते थया आता। राणी उदै मतीये पाटनमा विश्व प्रसिद्ध वाव बनावी हती, जे राणीनी वाव तरीके उलखाये छे। आजे आ राणीनी वाव ने युनेसको वल्ड हेरिटेज साइट नो दरज्जो मडेल छे। सित्राज जैसीनी माता मिनर देवी आदर्ष राजमाता हता। तेमने प्रजाने न्याय आप्पा अनेक काम कर्या हता। सोमनातनो यात्राळ वेडो बंद करावामा तोलकामा मलाव तड़ावना बांद काममा तेमनो जनिने हतो। सित्राज जैसीने कलीकाल सर्वग्न हेम चंद्राचारियजी पासे सिद्ध हेम शब्दानु शाषन नामना सम्रुद ग्रंथनी रचना करावी हती। अन्य आ ग्रंथनी नगरमा हाथी उपर शोभायात्रा काडी हती। त्यारे पाटननो राजा आम प्रजानी साथे चालेओ हतो। कुमार पाड़ पन प्रजा कल्यानी साशक हतो। अन्य आचारिय हेम चंद्राचारियनो तेना उपर घणो प्रभाव हतो। तेमनी प्रेणा थी राजा कुमार पाड़े राज्यमा जुगारनी रमत पशुवद उपर प्रतिपंद मुक्यो हतो। अन्य अहिंसाना पालन माटे कडक आगनाओ करी हती। कुमार पाड़ चरित्र ग्रंथ लखी ने हेम चंद्राचारिय जीए आ राजानी प्रतिष्टामा वधारो करेल छे। कुमार पाड़ बाद अजय पाड़ पाटननी गादी आव्यो हतो। लगपक चार वरशना साशन बाद तेनो अवसान थता गुजरातनी राजगादी उपर तेनो पुत्र मूर राज बीजो हाव्यो। इसवी सनग्यार सो इठ्यो तेननी आसपास सियाबु दिन गोरिये गुजरात पर आक्रमन करेल त्यारे प्मूर राज बीजाए नानी उम्मरे तेनो सामनो करी तेने हराव्यो हतो। आ लडाई मा नाडोल ना चाहमान राजा केलहने तथा एना भाई कीर्ती पाले तेने मदद करी हती। सोलंकी शाशकोनी सक्ता नबडी परता गुजरातनी कादियू पर वागेला वंशनू शाशना व्यू। वागेला ओ सोलंकीना वफादार सर्दार हता। तेमनी सेवाना बदलामा सोलंकी ओए व्याग्र पल्ली वागेल गाम अर्णो राजने आपियो हतु। जे गामना नाम उपर थी तेमना वंशन जो वागेला केवाया। आम तो तेव पर मूल चवलुक्य चाती न हता। वागेला वंशमा वीरधवल, विसर देव, अर्जून देव, सारंग देव, जेवा शाशकोए गुजरातनू शासन सारीरते चलावियो हतु। वीरधवलना साशनकार मा गुजरातने वस्तु पार अनि तेज पार जिवा समर्थ मंत्रियों मल्या हता। आ मंत्रियोंनी कुने ना कारणे गुजरात मुस्लीमा क्रमनों थी बच्यू हतु। वागेला वर्ष ना छिल्ला साशक कण देव वागेलाना समय मा इसवीशन 304 नी आसपास गुजरात मा दिल्ली सल्तनतनी स्तापना थे। आठमी सदीना मध्यबाग मा बंगाड मा पालवन्ष नू साशन हतु। आवन्ष ना स्तापक अने तेना वन्ष जोना नामों मा पाल शब्द पाछनना पागमा आवतो हुआ थी आवन्ष ने बंगाडनों पालवन्ष केवामा आवे छे। आवन्ष नो स्तापक गोपाल इसवीशन 680-770 नामनों राजवी हतो। पालवन्ष ना पतनबात इसवीशन 1055 मा सेन वन्ष नी स्तापना थे हती। आ वन्ष मा विजय सेन प्रथम नौध पात्र राजा हतो। तेना पुत्र बल्लाल सेने दान सागर अने अधभुत सागर नामना ग्रन्थोर चे आता। कर्ण देव वागेला पासे थी गुजरात जितिली दापची दिल्लीना सुल्तान नाजीमों सुबानी निम्णुक करता। तेत वारा राज्य नोवैवड थतो अतो। इसवीशन 407 मा जफर खान मुजफर शा नाम धारन करीने सुल्तान बन्यों। आ वन्ष मा चवद सुल्तानों थाई गया। चेमा अम्मश्रा, महमूद बेगडो, बाद्दुर्शा, जिवा सुल्तानों समावेश थाई छे। सत्तरमी सदी मा कुचरात मा मुगल शाषननी सरुवात थता सल्तनत काल पूरो थयो अतो। आटलू जानों। वन्राज चावडाये, अन्हीलवाल पाटन, तो अम्मश्राये, अम्दावाद वसाविय। आब बन्य शाषकोनी नवा नगरनी स्तापना साथे जुडायेला, किटलाक प्रत दक्षिन भारतना राज्यो। नर्मदा नदीनी दक्षिन मा आवेला राज्यो ने, दक्षिन ना राज्यो केवा मा आवे जे। आठमी सदी मा उत्तर भारतनी जेम, दक्षिन भारत मा पन अनेक नाना मोटा राज्यो स्वतंत्र थया। तेमा थी चालुक्य, राष्ट्रकूटो, पल्लव, चोल, पांडिय, चैर जिवा राज्यो वन्षो विशे तुकमा जानकारी मिडविये। चालुक्य वन्ष्णो प्रथम राजा चैसी हतो। पूलकेशी प्रथमें इस्विशन पांसो चालीस मा वातापी ने राजधानी बनावी ने अलग स्वतंत्र राच्य स्ताप्यो हतु। आ वन्ष वातापी वर्तमान समय मा बादावी ना चालुक्य वन्ष तरीके ओलखायो। आ वन्ष मा किर्थी वर्मा उलकेशी प्रथम, उलकेशी बीजो जिवा महत्वना शाषको थई गया। वातापी ना चालुक्य नी सत्ता नबडी पड़ी क्यारे तेमनी एक शाखा, कुष्णा अने गोदावरी नदीना वच्चे ना प्रदेश मा स्तापित थई। तेनो स्तापक विश्णू वर्धन अतो, आ पुर्विय चालुक्य शाषको ये पोतानी राजधानी वेंगी मा राखी होवा थी, तेओ वेंगी ना चालुक्यो तरीके ओलखाया। वातापि अने वेंगी नी जेम, कल्याणी मा पन चालुक्य वंश्णी एक शाखा आती। आ चालुक्यो कल्याणी ना चालुक्यो तरीके ओलखाया। दक्षिन मा चालुक्य वंश्णी पड़ती थई, त्यारे राष्टकूट वंश्णी सत्तानो उदै थयो। आ वंश्णो सौथी प्रथम राजा इंद्र प्रथमने मानवामा आवे छे। गोविन त्रीजो राष्टकूट वंश्णा शाषकों मा सौथी वदू शक्तिशाली शाषक हतो। आ समय मा यादव वंश्णा बे राथ्यो अस्तित्वमा हता। एक देवगीरी औने बे द्वार समुद्र त्वार समुद्रमा होईसल वंश्णू साषन हतू। अने देवकीरी मा यादव वंश्णा शाषन हतू। त्वार समुद्र होईसलोनी राज्थानी हती। अने देवकीरी वर्तमान दोलता बात यादव वंश्णा नी राज्थानी हती। दक्षेण मा कल्यानी चालूक्य सामराज्यना पतन बात या नवार राज्थानों उदए थयो। तेमा वरंगलना काक्तिय पण हता। कृष्णा अने कावेरी नदियो वच्चेना फुमी प्रदेश उपर तेमनू राज्थानी हती। वरंगल तेमनी राज्थानी हती। पपदेवे करी हती। तेमनी राज्थानी कांची पूरंमा हती। महेंद्र वर्मा प्रथम, नर्सी वर्मा प्रथम, अने नर्सी वर्मा बीजो आ वंश्णा महत्वना शाशको हता। तांजोर, त्रिचिना पल्ली, अने पुदु कुट्टेईचे आवेला छे, त्या मत्यकालमा चोल मंडननू राज्ची हती। तांजोर, तेमनी राज़तानी हती। राज-राज प्रथम, राजाती राज प्रथम, अने राजेंद्र प्रथम, चोल वंश्णा महत्वना शाशको हता। दक्षिननू आवू एक प्राचिन राज्य पांडिय पन हतु। पांडियोनू राज्य नानू हतु। पन वैपारनू मोटू मत्थक हतु। आ समय तमिल्थी अलक थैला एक भाग पर चैर्वंशनू शाशन हतु। चैरनू बिजु नाम केरल अत्वा मल्यालम छे। अयन चैर्वंशनो प्रथम शाशक हतु। अने सेतुन गवन चैर शाशकोमा सर्व स्त्रिष्ट शाशक हतु। राजपूत युगनी शाशन वैवस्ता। राजपूत युगमा विबीद राज्यवन्षोंनु शाषन हतु। ए समयमा शाषक राज्यवन्षोंमा परिवर्तनों आवता, परंतु राजनितिक परिस्तितिमा कोई फेरफार जुवा मडता नथी। राजपूत युगमा राजानु पद वन्षपरंपरागत हतु। राजानो जहेश्ट पुत्र राज्यातिकारी बने तेव न हतु। राजा पोताना पुत्रों माथी उत्तर आतिकारी तरीके कोई एक पुत्रने यूराज बनावता। आयूराज पाचर्थी राजा बन्तो। लोको अथ्वा राज दर्बारियोय चुटनी करीने अथ्वा पसंद्गी करीने राजा ओनी पसंद्गी करी होवाना उदारणों छे। चेम के कश्मीर ना यशसकर नी प्राम्मणों नी सबाय पसंद्गी करी हती। आ समय मंत्रियों ना बे प्रकार हता। एक अमात्य अने बे सचीवो। अमात्यनु कारिय मंत्रना अने राजनिती करवानु हतु। अने सचीवोनु कारिय लडाई तथा सुलेनु हतु। दरेक प्रकार्नी नितीनों अंतिम्नीने राजा करतो हतो। आ समय शाशनना अमलदारों मां महा प्रतिहार अने दंड नायक जिवा होत्ताओ अमल माहता। नगरनी सभानों वडो नगर पती के वातो। राजपुत युग मां ग्रामीन संस्ताओनु महत्व विशेशतु। आ संस्ताओनों एवो विकास थलो के मुगलकार मां पण ग्राम पंचायतनु महत्व रहु। उत्तर नीजें दक्षिन भारत पण ग्राम पंचायतने आतीन हतु। तेनों वडो मुखी के सर्पंच गणातो। हिटलीक बाबतों मां ग्राम सभा न्याय आपती। परंतु राज्य शाषन मां न्याय तंत्रनों सर्वोच वडो राजा हतो। विचारो। न्याय मांटे पंचिने परमेश्वर गणवामां आवे छे। अदालत मां शा मांटे सोगन लेवडावामां आवे छे। वैपार वानीजिय। राजपूत युगमा वानेज्य वैवस्ता उपर देखनेक राखवा मांटे एक अलग विबाख हतो। आवी बाग विदेश खातेना वैपार उपरनी चकात वसुल करवानी। वस्तुओनू मूल्य ठराव वानी। अने राजज्यमा उप्योगी थती वस्तुओ मंगावानी वगेरे व्यवस्ता करतो। मुख्य कर जमीननी उपजनो छट्थो भागतो। राजपूत युगमा जमीन परनो कर भाग नामे ओलखातो। आजे पन जमीन पर कर लेवाई छे। बंदरोंने नाका उपर तथा सिंचाई उपर कर उग्रावा माहोतो। आ समय दर्या पार्वे पार माटे गुजरात ना स्तंब तीर्थ, खंबात अने ब्रोगुकज भरुज बंदरों जानीता हता। भारत पर विदेशी आक्रमनो। आठमी थी बार्मी सदी दर्यान भारत मां मुस्लिम आक्रमनों थया। आठमी सदी मां आरब राज्य सत्तानों विस्तार करवाना हेतु थी, मुम्मत इब्नकासी में भारत ना उत्तरपस्चिम भाग पर आक्रमन करिय। वायव यखुणा मां थी सबुक तेक इनना लश्करे पन आक्रमन करिय। पन आ आक्रमनों ते समय भारत मां राज्य सत्ता ना स्तापी शक्या। एपची गज्निना सुल्तान मम्मद गज्निने इस विशन 1000 थी 1026 ना समय गाळा मां भारत नी अधड़क धन संपत्ती जोई ने केटलिक चड़ाईयों करी। मुम्मद गज्निनी चड़ाईनू मुख्यकारण भारत नी अधड़क संपत्ती हती। ते एक चड़ाई पची बिजी चड़ाई करतो हतो अने दरेक वखते वतूत ताकात वर थाईने भारत उपर चड़ियाऊतो। आ समय भारत ना शाशको एक थाईने शक्ती शाड़ी सेना ना बनावी शक्या। परिणा में इस विशन एक अजार पचीस मां तेने सोमनात पर चड़ाई करीने अधड़क संपत्ती लूटी। मोहमद गजनीनी चड़ाई बात आश्रेट दोर सो वरश बात उनह भारत उपर तेज दिशामाथी आकरमन थय। अगाउना आकरमनोंनी वात भारतिय शाशको पुली गया। मोहमद गजनीना आउसान बात सत्ता माटे गजनीमा लड़ायो चालू हती। पण आ समय सत्ता स्तीर थै नहती। त्यारे आपणा शाशको आ नबड़ायीनों लाब लई शक्या नहीं। परिणा में बार्मी सदीना अंत मा सिहाब बुद्धिन गोरिये आकरमन कर्य। शरूआत मां तेने किटली खार सहन करवी पड़ी। छेवटे तराईना मेदान मां तेने बिजी चडाई मां प्रुथ्वी राज चंवानने हार आपी दिल्ली मां सत्ता स्तापी। झाल